आज का हमारा टॉपिक है innate behaviour और Stereotype behaviour. ये हमारा ANIMAL BEHAVIOUR का लेक्चर नंबर फोर है, जिसमें हम innate behavior और Stereotype behavior के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें Reflexes और Fixed action pattern आज हम कवर करेंगे। तो पहला है बिहेवियर। तो बिहेवियर क्या होता है? The way of an organism or group of organism interacts with other organism and its environment is called behavior. तो बिहेवियर क्या है? कोई ऑर्गेनिज्म या ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म किस तरीके से इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं और किस तरीके से दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ इंटरेक्ट करते हैं, इसको हम बिहेवियर कहते हैं। स्टिमुलस, स्टिमुलस क्या है? Any kind of changes of the environment that triggers a behaviour. तो कोई भी इन्वायरमेंट चेंज जो बिहेवियर को ट्रिगर करता है उसे हम स्टिमुलस कहते हैं। Response, organism show response against to a stimulus. तो स्टिमुलस के अगेंस्ट जो ऑर्गेनिज्म जैसा बिहेवियर शो करता है उसे हम रिस्पॉन्स कहते हैं। जो भी वो शो करता है उसे रिस्पॉन्स कहा जाता है। और study of ANIMAL BEHAVIOUR is called ethology. तो ANIMAL BEHAVIOUR की स्टडी को हम क्या कहते हैं? इथोलॉजी कहते हैं। फिर है टाइप्स ऑफ बिहेवियर। तो बिहेवियर कितने टाइप्स के होते हैं? तो जब हम बिहेवियर की बात करते हैं तो फर्स्ट है innate behavior, सेकंड है लर्न बिहेवियर और तीसरा है सोशल बिहेवियर। तो innate behavior में हमने क्या क्या पढ़ना है? Innate behavior क्या होता है? Innate behavior वो है जो आपके इनबॉर्न आपके अंदर आता है, उसे हम innate behavior कहते हैं। लर्न बिहेवियर जो हमें हम सीख कर देख कर सीखते हैं या लर्न करते हैं। और सोशल बिहेवियर जैसे कम्युनिकेशन है, कोर्टशिप डांस है और टेरिटोरियल डिफेंस है, ये सोशल बिहेवियर है। ठीक है, ये भी हम लर्न करते हैं। तो innate behavior में हमने क्या क्या पढ़ना है? Reflexes, fix action pattern, taxis, kinesis और माइग्रेशन। तो Reflexes और Fixed action pattern हम आज के इस वीडियो में कवर करेंगे और टैक्सेस, काइनेसिस और माइग्रेशन ये मैं तीनों आ, आपको वीडियोस में पढ़ा चुकी हूँ। तो ये मेरे चैनल पे आपको इन तीनों के वीडियो मिल जाएंगे। फिर है लर्न बिहेवियर। लर्न बिहेवियर में हमने पढ़ना है इम्प्रिंटिंग, हैबिचुएशन और कंडीशनिंग। और सोशल बिहेवियर में होता है कम्युनिकेशन, कोर्टशिप डांस और टेरिटोरियल डिफेंस। तो ये सब भी हम आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे। तो शुरू करते हैं हम innate behavior से। तो innate behavior को हम Stereotype behavior भी कहते हैं। तो Stereotype behavior या innate behavior क्या होता है? Behaviors that are closely controlled by genes with little or no environmental influence are called innate behavior. ऐसा बिहेवियर जो पूरी तरीके से जीन के थ्रू कंट्रोल किया जाता है और उसमें कोई भी इन्वायरमेंटल इन्फ्लुएंस ज़रा सा भी नहीं होता है, उसे हम innate behaviour कहते हैं। Innate behaviour मतलब इसे हम इंस्टिंक्ट बिहेवियर भी कहते हैं, जो हार्ड वायर्ड रहता है into an organism genetic code. मतलब ये आपके जीन में है, ये आपको सिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये किसी भी ऑर्गेनिज्म को सीखने, वो सीखता नहीं है, उसे लर्न नहीं करता है, बल्कि वो आपके जीन के अंदर है। जैसे हम जो जमाई लेते हैं वो हमें कभी कभी हमने सीखी नहीं है, लेकिन हम जो जमाई ले लेते हैं या फिर हम हंसते हैं या रोते हैं वो हमने सीखा नहीं है, बल्कि वो क्या है, हमारा इनबॉर्न बिहेवियर है। ठीक है, इसे हम innate behaviour कहते हैं। और stereotype behaviour, stereotype type behaviour होता है repeated over and over again, जिसको हम बार बार रिपीट करते हैं उसे हम कहते हैं Stereotype behaviour. ठीक है, जैसे इसका एग्जाम्पल है, जो innate behaviour होते हैं वो हमारे सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स होते हैं, मतलब उसकी वजह से क्या होता है, ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर पाता है। जैसे एक एग्जाम्पल है इसके लिए, इसका न्यू बॉर्न सी टर्टल। जो सी टर्टल होते हैं वो अपने जो एग्स होते हैं वो सैंड में देते हैं, सी के पास जो सैंड है वहाँ अपने एग्स देते हैं और वहीं पर वो हैच होते हैं। तो जैसे ही हैचिंग होती है तो जो न्यू बॉर्न सी टर्टल होते हैं वो सीधे कहाँ की तरफ को जाते हैं, पानी की तरफ को जाते हैं, सी की तरफ को जाते हैं। वो कैसे होते हैं, guided by the light of the moon. जो मून की लाइट होती है उसके थ्रू गाइड किए जाते हैं, उससे वो गाइड होते हैं और सीधे कहाँ की तरफ को जाते हैं, सी की तरफ को, जिससे क्या होगा, जैसे ही वो सी में पहुँचेंगे तभी उनके बचने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, चांस ऑफ सर्वाइवल उनका क्या होगा, ज़्यादा होगा। अगर वो बाहर रहेंगे सैंड में तो प्रीडेटर, कोई ना कोई प्रीडेटर उनसे क्या करेगा, खा लेगा। तो ये जो innate behaviour है ये हमारा क्या है, सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स भी है। एनिमल में ये सर्वाइवल इंस्टिंक्ट भी होता है। अब है टाइप्स ऑफ innate behaviour. तो टाइप्स कौन कौन से हैं मैं पहले ही बता चुकी हूँ, reflexes, kinesis, taxis, fix action pattern और माइग्रेशन। तो Reflexes और Fixed action pattern हम इस वीडियो में आगे पढ़ेंगे। पहले बात करते हैं Reflexes एंड रिफ्लेक्स एक्शन की। तो रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है? Reflex action refers to the rapid and involuntary response of an organism to a specific stimulus. किसी स्पेसिफिक स्टिमुलस के अगेंस्ट जो ऑर्गेनिज्म इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स करता है और रैपिड रिस्पॉन्स करता है उसको हम क्या कहते हैं, रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं। तो रिफ्लेक्स एक्शन में क्या है, ये जो होता है ये mediated by the nervous system, ये नर्वस सिस्टम के थ्रू कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, जैसे इसका एक एग्जांपल समझिए कि अगर हमने हमारे हमारा किसी हॉट प्लेट पे हाथ पड़ गया तो हम तुरंत उस अपने हाथ को हटा लेते हैं। तो ये सारा हॉट प्लेट क्या है, एक स्टिमुलस है और हमारा हाथ का हटना क्या है, एक रिस्पॉन्स है।
ठीक है? तो ये जो काम होता है, ये रिफ्लेक्स एक्शन है, ठीक है? इसे रिफ्लेक्स एक्शन कहा जाता है। तो ये रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है? रिफ्लेक्सेस क्या होता है? रैपिड होते हैं और ऑटोमेटिक होते हैं, ठीक है? और ये जो रिफ्लेक्स होते हैं, ये क्या होते हैं आपके नर्वस सिस्टम से कंट्रोल होते हैं। ये आपके ब्रेन तक नहीं जाता है, ये सारी चीज़ें आपके ब्रेन तक नहीं जाती है, बल्कि आपके नर्वस सिस्टम ही इसको कंट्रोल कर लेता है, ठीक है? इसके लिए रिफ्लेक्स को चेक करने के लिए जो डॉक्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, tap the tendon below your knee cap. Knee cap के नीचे जो टेंडन होती है उसमें हल्के से रबर हैमर से टैप करते हैं। तो अगर ये ये क्या होता है, ये आपका टेस्ट होता है, रिफ्लेक्सेस को चेक करने के लिए टेस्ट होता है, इसे नी जर्क रिफ्लेक्स कहते हैं। तो आप अपना पैर हटाते हैं, ठीक है? तो ये आपके, ये एक रिफ्लेक्स एक्शन का एग्जाम्पल है। जो रिफ्लेक्सेस होते हैं वो क्या होते हैं, कैरेक्टराइज्ड बाय their speed, बहुत तेज़ी से होते हैं, इनवॉलेंट्री नेचर होता है, किसी के थ्रू कंट्रोल नहीं होते हैं, और Stereotype रिस्पॉन्स है, बार बार उसको हम अगेन एंड अगेन करते हैं, ठीक है। Reflexes often involve simple neural pathway called reflex arc. ये किसमें, ये एक neural pathway, simple neural pathway होता है रिफ्लेक्स आर्क, वो इसमें इन्वॉल्व होता है। देखिए रिफ्लेक्स आर्क और रिफ्लेक्सेस आप टेंथ क्लास में भी पढ़ चुके हैं इसको, ठीक है। किस तरीके से किसी स्टिमुलस, जैसे हॉट प्लेट पे आपका हाथ पड़ गया या किसी गर्म चीज़ पे आपका हाथ पड़ गया, तो किस तरीके से आप अपना हाथ हटाते हैं और उसमें किस तरीके से मोटर न्यूरॉन इसमें काम करते हैं, इंफॉर्मेशन जो मोटर न्यूरॉन होते हैं वो ले जाते हैं, तो वो सेंसरी न्यूरॉन से मोटर न्यूरॉन में पहुंचता है और मोटर न्यूरॉन से वापस आपके सेंसरी न्यूरॉन में पहुंचकर रिस्पॉन्स क्रिएट करते हैं, और इसमें ब्रेन जो होता है वो इन्वॉल्व नहीं होता है। तो इस, ये इसको कहते हैं आप रिफ्लेक्स आर्क, ठीक है। तो रिफ्लेक्सेस क्या होते हैं, रिफ्लेक्स आर्क के थ्रू कंट्रोल होते हैं या उसका पाथवे है, और ब्रेन में, ब्रेन के थ्रू यहाँ तक ये मेमोरी नहीं पहुँचती है, और ये क्या होता है, ब्रेन में से सिर्फ मेमोरी के रूप में ये फॉर्म हो जाती है, लेकिन उसे कंट्रोल ब्रेन नहीं करता है, ठीक है। इसे कहते हैं रिफ्लेक्सेस एंड रिफ्लेक्स एक्शन। कितने टाइप के होते हैं ये? ये है आपका फोर टाइप के होते हैं। पहला है अनकंडीशनल रिफ्लेक्सेस। अनकंडीशनल रिफ्लेक्सेस जो हैं उन्हें हम अनकंडीशनड रिफ्लेक्सेस भी कहते हैं और इन्नेट रिफ्लेक्सेस भी कहते हैं। ये क्या है, ऑटोमेटिक है, इन्नेट रिस्पॉन्स है और प्रेजेंट फ्रॉम बर्थ। देखिए इन्नेट का मीन्स ही ये होता है प्रेजेंट फ्रॉम फ्रॉम बर्थ, ये आपके अंदर बर्थ से आते हैं, ठीक है, जन्म से ही ये रिफ्लेक्स आपके अंदर आता है। जैसे वही एग्जाम्पल है इसका, pulling away from a painful stimuli stimulus. किसी भी पेनफुल स्टिमुलस, जैसे ही कोई पेनफुल स्टिमुलस मिलेगा तो आप वहाँ से दूर भागेंगे। दूसरा क्या है, involuntary reaction to a sudden loud loud noise. जैसी बहुत तेज़ नॉइज़ होती है तो उस पर भी आप रिस्पॉन्स करते हैं तुरंत। तो ये सब क्या है आपके इनबॉर्न है, इन्नेट रिस्पॉन्सेज हैं जो आपके बर्थ से आपके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। These reflexes are not learn through experience और कंडीशन। किसी भी कंडीशन या किसी भी एक्सपीरियंस के थ्रू आप इन रिफ्लेक्सेस को लर्न नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये क्या है, instead genetically programmed into an organism nervous system. ये जेनेटिकली आपके अंदर हैं और ये Stereotype है, मतलब बार बार उसको रिपीट होते हैं, ऑटोमेटिकली हैं, ऑटोमेटिकली ये काम करते हैं। तो ये एग्जाम्पल मैंने बता दिया आपको, किसी गर्म चीज़ पे हाथ पड़ने से जो आप रिस्पॉन्स देते हैं उसे अनकंडीशन रिफ्लेक्सेस कहते हैं। सेकंड है आपका कंडीशन रिफ्लेक्सेस। कंडीशन रिफ्लेक्सेस क्या होते हैं, इन्हें लर्नड रिफ्लेक्सेस भी कहते हैं। लर्नड रिफ्लेक्सेस या एक्वायर्ड रिफ्लेक्सेस, ऐसे रिफ्लेक्सेस जो आप लर्न करके सीखते हैं या किसी पर्टिकुलर कंडीशन में ही आपके द्वारा शो होते हैं, उन्हें हम कहते हैं कंडीशन रिफ्लेक्सेस। कंडीशन रिफ्लेक्सेस का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल रशियन फिजियोलॉजिस्ट हैं इवान पावलोव, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था डॉग में, ठीक है। उसको हम क्लासिकल कंडीशनिंग में पढ़ते हैं, तो आगे जब लर्न बिहेवियर पढ़ेंगे तो इसको हम डिटेल में पढ़ाएंगे आपको। तो ऐसे रिस्पॉन्स जो किसी कंडीशन में या किस याद लर्न किए जाते हैं उन्हें हम कहते हैं कंडीशन रिफ्लेक्सेस। ये कांस्टेंट नहीं होते हैं, रिपेयर और डिसअपेयर हो सकते हैं again and again. Constant and may है यहाँ पर, सॉरी मे, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है मे डिसअपेयर, मे डिसअपेयर माई नहीं है, और रिपेयर अगेन, ठीक है। फिर है आपका फेजिक रिफ्लेक्सेस। ये क्या होते हैं, रैपिड होते हैं और जैसे ब्लिंक रिफ्लेक्स, जैसे ही आपकी आईलिड पर कुछ पड़ता है तो सीधे आप ब्लिंक करना शुरू करते हैं, तो ये फेजिक रिफ्लेक्सेस हैं। नेक्स्ट है टॉनिक रिफ्लेक्सेस। टॉनिक रिफ्लेक्सेस क्या हैं, ये रिफ्लेक्सेस फेजिक रिफ्लेक्सेस के अगेंस्ट क्या होते हैं, जैसे फेजिक रिफ्लेक्सेस रैपिड होता है, ये क्या होता है, प्रोलॉन्ग्ड रिस्पॉन्स हैं टू अ स्पेसिफिक स्टिमुलस, किसी स्टिमुलस के थ्रू लंबे समय तक बने रहते हैं। जैसे आप अपने हेड की पोजीशन अगर ग्रेविटी के अगेंस्ट हेड की पोजीशन चेंज करते हैं तो आपका जो मसल टोन और पॉस्चर होता है वो भी क्या करता है, इसके अगेंस्ट हेड की पोजीशन के अगेंस्ट आपका क्या करता है, रिस्पॉन्ड करता है। तो ये प्रोलॉन्ग होते हैं, बहुत लंबे समय तक रहते हैं, ठीक है। तो चार तरीके के रिफ्लेक्सेस हैं, अनकंडीशन, कंडीशन, फेजिक और टोन टोनिक।
नेक्स्ट है आपका Fixed Action Pattern. तो Fixed Action Pattern पे आपके अलग से नोट्स भी आते हैं और लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है। तो Fixed Action Pattern क्या है? Fixed action pattern consist of a series of actions triggered by a key stimulus. ये क्या होते हैं? बार बार रिपीट होने वाले एक्शन है जो बार बार रिपीट होते हैं, सीरीज़ में रिपीट होते रहते हैं और किसी की स्टिमुलस के थ्रू ट्रिगर्ड होते हैं। मतलब कोई स्टिमुलस होगा जिसके ट्रिगर होने से ये जो सीरीज़ ऑफ एक्शन है बार बार होते रहेंगे, तो इसे आप Fixed Action Pattern कहते हैं। The pattern will go to completion even if the stimulus is removed. तो तब भी ये पैटर्न कंप्लीट होगा, अगर हम स्टिमुलस को रिमूव कर दें तब भी क्या होगा, ये कंप्लीट होगा पैटर्न। Fixed Action Pattern क्या होता है? इन्नेट होता है, मतलब इनबॉर्न है, इंस्टिंक्ट है, याद नहीं किया जा सकता है, आपके आपके अंदर है ये, आपकी जीन में। और Stereotype behaviour है, मतलब बार बार इसको, बार बार ये शो होगा, अगेन एंड अगेन ये अपने आप को शो करेगा। Fixed action pattern are characteristic behavior exhibited by animals of a particular species and are often associated with specific survival or reproductive activities. ये क्या होता है? पर्टिकुलर किसी स्पीसीज में शो होता है और ये स्पेसिफिक सर्वाइवल एक्शन है और रिप्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ में यूज़फुल है। ठीक है, ये आप आगे एग्जाम्पल में आप समझेंगे। जैसे क्या है, रिप्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ में कैसे यूज़फुल है, जैसे कोर्टशिप डिस्प्ले ऑफ बर्ड है। बर्ड जो मेल बर्ड्स होते हैं वो फीमेल मेट्स को अट्रैक्ट करने के लिए क्या करते हैं, डांस करते हैं। तो ये जो डांस का बिहेवियर है ये Fixed Action Pattern है इनका, या इनके इनबॉर्न इनके अंदर है और Stereotype behaviour है, अगेन एंड अगेन इसे करते हैं ये, और ये क्या होता है, सीखा नहीं जाता है, बल्कि क्या है ये इनबॉर्न है, इनके अंदर जन्म से आया हुआ है। वैसे ही दूसरा एग्जाम्पल है maternal behaviour of mammals. Mammals का जो बिहेवियर होता है नर्सिंग का, ग्रूमिंग का, प्रोटेक्टिंग ऑफ स्प्रिंग, ये सब क्या है उनको जन्मजात मिला हुआ है, मतलब उनके जीन में है, वो सीखती नहीं है इस चीज़ को। अगर वो कभी किसी को, आ, आ, किसी बच्चे को बड़ा करते हुए, किसी ऑफ स्प्रिंग को बड़ा करते हुए ना भी देखें, तब भी उन्हें ये पता है कि ऑफ स्प्रिंग को किस तरीके से नर्स किया जाता है, उसको ग्रूम किया जाता है। फिर नेक्स्ट है Fixed Action Patterns are indeed extensively studied in ethology. ठीक है, बहुत इथोलॉजी में बहुत स्टडी किया जाता है और ये सब सबसे ज़्यादा निकोलस टिनबर्ग और कोनार्ड लॉरेंज, इन्होंने क्या किया था, इसको बहुत डीपली स्टडी किया था इन दो साइंटिस्ट ने।
अब है characteristic of fix action pattern. तो Fixed action pattern की कैरेक्टरिस्टिक क्या है? फर्स्ट है इन्नेट, innate behavior है, इंस्टिंक्ट बिहेवियर है, hard wired into the nervous system, आपके नर्वस सिस्टम के अंदर बिल्कुल क्या है, आपके जीन में ये बिहेवियर प्रेजेंट है, आपको सीखने की इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सेकंड है Stereotype सीक्वेंसेस हैं। Stereotype सीक्वेंसेस मतलब अगेन एंड अगेन आप उसी तरीके का बिहेवियर बार बार शो करते हैं, हर बार उसी तरीके का बिहेवियर शो करेंगे। मतलब जैसे ही जो एक पीकॉक होता है वो क्या करता है, मेल पीकॉक डांस करता है फीमेल पीकॉक को देखकर, तो वो बार बार उस बिहेवियर को हमेशा रिपीट करेगा, तो इसे कहते हैं stereotype sequences. Triggered by specific stimulus, किसी स्पेसिफिक स्टिमुलस के थ्रू ट्रिगर्ड होगा, कोई ना कोई स्टिमुलस होगा स्पेसिफिक जिसकी वजह से ये क्या होगा, या कोई इन्वायरमेंटल क्यूज़ होगा जिसकी वजह से ये Fixed action pattern शो होगा, ठीक है। स्पीसीज स्पेसिफिक है, मतलब हर स्पीसीज अलग अलग टाइप के Fixed action pattern शो करती है। फिर है आपका इरिवर्सिबल है। इरिवर्सिबल मीन्स कि अगर once a fix action pattern is initiated, अगर एक बार Fixed action pattern इनिशिएट हो गया, एक बार शुरू हो गया, तो वो जब तक वो कंप्लीट नहीं हो जाएगा तब तक क्या होगा, वो चलता रहेगा। अगर हम स्टिमुलस को रिमूव भी कर दें या कोई भी सर्कमस्टांसेस में चेंज भी कर दें तब भी क्या होगा, वो बिहेवियर कंप्लीट होगा। तो क्या है, इरिवर्सिबल है। ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक थी, ठीक है। अब है इसका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल क्या है, जो टिनबर्ग और लॉरेंज थे, उन्होंने ये ग्रे लूज, ग्रे लेग गूज है, ये ग्रे लेग गूज है, इसमें क्या देखा, एक स्पेस से स्पेशल टाइप का बिहेवियर देखा, एग रिट्रीवल बिहेवियर। इसमें क्या होता है, ये ग्रे लूज, ग्रे लेग गूज है, ये क्या करती है, अपने अंडों के लिए एक हो फील्ड में एक होल करती है और वहाँ पर अपने अंडे रख लेती है, ठीक है। थोड़ा सा गड्ढा खोदती है और गड्ढे में अपने अंडे रखती है। अगर इसका कोई अंडा, ये अंडे को इस यहाँ तक कैसे ले जाती है, ये क्या करती है, जैसे ही अंडा देखती है तो अपनी बीक को आगे करती है, अपनी नेक को आगे करती है और फिर नेक को और बीक को इस अंडे के चारों तरफ घुमाती है पहले, ठीक है। और जब ये चारों तरफ घुमा लेती है उसके बाद इस डायरेक्शन में इसी तरीके से इस अंडे को पुश करके, पीछे को पुश करके क्या करती है, बाकी अंडों के साथ भी डालती है। अब क्या है, ये तो इसका पैटर्न है और ये हमेशा ऐसे करती है, ठीक है, Fixed action pattern है।
लेकिन क्या होगा, जैसे ही वो अंडा देखती है और अपनी गर्दन आगे करती है, इस वाले बी पोजीशन में आती है, और इस समय अगर आप इसका एग हटा भी दें, यहाँ से इसको रिमूव कर दें स्टिमुलस को, तब भी क्या करेगी, अपने नेक को इस इमेजिनरी, वो एक इमेजिनरी एग बना लेती है अपने दिमाग में और उसके चारों तरफ अपनी गर्दन को घुमा के फिर इसी डायरेक्शन में, चाहे एग यहाँ पर हो या नहीं हो, इसी डायरेक्शन में फिर से एग को क्या करेगी, पीछे डालने की, इन अंडों के साथ रखने की कोशिश करेगी। ठीक है। दूसरा क्या है कि अगर आप इस, इस एग को बदल भी दें, किसी बॉल से या किसी चीज़ से बदल दें, तब भी वो ये एक्शन परफॉर्म करेगी। तो ये इन्होंने किन्होंने देखा था, टिनबर्ग और लॉरेंस ने ग्रे लैग गूज में ये, ये Fixed Action Pattern behaviour देखा था और इसकी स्टडी की थी। ये नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल है आपका इसमें, जैसे during the breeding season a male peacock start dancing as soon as it see a peahen. जैसे वो पीहैन को देखता है तो क्या करता है, डांस शुरू कर देता है। तो ये डांसिंग भी क्या है, उसका लर्न, वो उसने कहीं लर्न करके या देख कर नहीं सीखा है, बल्कि क्या है, इनबॉर्न innate behaviour है, इसके नर्वस सिस्टम के अंदर, इसके, इसकी बॉडी के अंदर है वो। फिर है spiders web building behaviour. Spider का वेब बिल्डिंग बिहेवियर जो होता है वो भी Fixed Action Pattern behaviour है। अगर आप किसी स्पाइडर को कहीं अलग रख दें, पूरे उस ग्रुप से अलग कर दें, तब भी वो जो वेब है वो उसी तरीके से बनाएगा जैसे उसके बाकी साथी बनाते हैं। तो वो किसी, वो वेब बनाना उसे सीखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है। फिर है मैटरनल की केयर बिहेवियर इन मैमल्स। जैसे मैमल्स में नर्सिंग, ग्रूमिंग और प्रोटेक्टिंग ऑफस्प्रिंग होता है, वो भी क्या है, Fixed Action Pattern का ही एग्जाम्पल है। तो ये Fixed Action Pattern आपको समझ में आ गया होगा। तो ये कंप्लीट हो गया है। Innate behaviour या Stereotype behaviour या इंस्टिंक्ट बिहेवियर, जो भी आपके क्वेश्चन में आएगा तो आपने यही सब उसमें लिखना है।